कि दोस्तों आज ऐसे न्यूच टीम तीन दिवस्टी आखंड पार्थ के आयोजन पर सतलोक आस्रम धनुशा नेपाल के मुखे द्वार पर खड़ी है आज हमारा अंदर जा करके यह देखना है इसकी शुरुवत हो चुकिया बानी चलेगी तीन दिन के अखंड पार्थ की बानी जलेगी और हवन की दयारी होगी और और क्या-क्या खास इन्होंने दवसाई कर रखी है तीन दिवस्टी आखंड पार्थ की आज हम यह जाने के लि सब्सक्राइब यह जाने की विश्टा देखते हैं आशम से थोड़ी दूरी पे पार्किंग की विश्टा है अभी हम खड़े सथ लोका समके पार्किंग अस्थल में यहां आप देख सकते हैं यह पाट पार्थ का सुआ इक गंटा भी नहीं बीता है कि आप गार्यों का आप अभी भी देख सकते क्लंबी कतार आसरम की ओर बढ़ रही है तैयारिया भी सुरह है तुकी है आप देख रहे हैं कि भंडारे खाने के लिए आदमी आ रहे हैं जारे बंडारा सुरह है सतलोक आसरम के 20 प्रांगन में खड़ी हूं और मैंने सुबह से जो मैंने देखा जो अनभब किया मैंने यह देखा कि यहां पर बच्चे हो जवान हो सब बालक मनोबरीती में बिलकुल निश्चींत जैसे अपने पिता के आंगन में निश्चींत हो करके बच्चे रहते हैं सा परिवार जो है यह सारी भी अभी आनी शुरू हुई है इंका परिवार अभी तीन दिन तक यहां पी जूटेगा हर एक आश्रम में भक्त परिवार बिलेंगे जुलेंगे एक दुसे से आपसे बाचित होगी लोगों की और साथ पर इनका खल पाठ में चलता रहेगा ठीक म अध्य बसा यह प्रदर्शनी अस्थर अपने आप में एक आकर्शन का केंद्रबिंदू बना हुआ है और जैसे कि हमाई निगाज आ रहे हैं कि इस और भीर भी खासी आकर्शित हो रहे हैं जितने भी आने जाने वाले आगंतुक हैं एक वार इसमें गए बिना रहनी पा र इस टाइप की यहां पर वाइप सारी है इस तरह की का यहां का द्रिश्चत दिख रहा है और भीर तो यहां इतनी अच्छी खासी प्रभाविन हो रही है जितने भी आगंतुक चाहिए शोटे बचे हो बड़े दुजन हो महिलाएं हो पुरूस हो सब इस सलसे आकर्शित हु हो करके और चीज को समझने की कोशिज कर रहा है हम पर पर दर्शनी अस्तल को समझाने के प्राज्च से वादार है हम यह तो क्या आप हमें बताना चाहें यह अपने यह क्या बना रखाए ज्ञान का रहस्या है इसलिए और कि आ चाहते हैं कि अपर गील आ, ऋर सौशम्वियेद के बारे मेरे गूरु जी अर्थाचत संतराम फाल जी महराज बताते हैं इसका परमान गीता जी से मिलता है, वो चीज आप देख सकते हैं यह सेवा है कि लोगों को समोजाना अची तरह से यह सेवा हमको मिला है मैं इस पोस्टर के मारत हैं सापने क्या समझा है? ये समझाये कि मेरे गुरुजी संत्रामपाजी महराज जो बताते हैं वो सारा बेद सास्तर अर्थात गीता के हिसाब से जो भी ग्यान देते हैं गीता के अनुसार ग्यान देते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले पोस्टर में बताया था कि आपने पूछा था कि तत्वदर्सी स जो कि मेरे गुरु जी अर्थात्रामपाल जी महराज बताते हैं कि यह संसार उलटा लटका वागरिक्ट है इसको सारा बेद के हिसाब से संदरामपाल जी महराज बताते हैं यह उल्टा लटका हुआ ब्रिक्ष है जिसकी ज़र प्रमात्मा अर्थातकबिर साहब है जितने भक्तजाने आप देख रहे हैं मैं भंडारे में खरी हूं भंडारे के एक कॉर्णर में खाने की प्रवस्था की जा रहे हैं आप देख सकते हैं पूरी राम अभी यह लोग बनने जाहां परमाई यह रोटी बहल रही है पूरिया बहल रही है सब्जी कट्रें और भंडत पाई सारे जितने मिल्बगत जन्मे यह सारे पूरी बनाने कोई सब्जी बनाने में वेश्थ हैं पर्षाथ की इसमें चेट लू परशाथ के जिम्हेदारी आपकी है? बुरु जी निमीं कोई देवे हैं मैं जाना चाहूँ कि क्या हलू परशाथ में कितने जिर्वशाथ की तुरु परशाथ में कितने इसमें गी की मात्र है? इसमें 6 विपे गीक होते हैं, जी टना जिला परमागर सो तुछ omat उस page 10, each is एतना चिल्न अपरन परमागर से 6 तिनła के शप्रमाग एं जतना होता है तो इस समागम में किद्ने अलॉवा परसाद आप बनाएंगे किसमें बणाएंगे कम से कम कि यह लाइन यहां पर भक्तों ने लगा रखे क्योंकि अब इनका वही हल्वा परसाद का भोग जो है वह परमात्मा के दर्बार तक जाने वाला है दर्बार साहिब तक जाने वाला है अब यहां वहीं कैप्चर करने के लिए खड़े हुए है आप देख रहे हैं यहां पर परसाद जा रहा है दर्बार साहिब मार्गी की ओर परसाद आ रहा है यहां आर्थी का तैयारी जड़ा है इनर्शन को पाई आप देख रहे हैं कि अभी हम सत्लोक आसरम के दर्बार साहिब में खड़े हैं ढर्बार साहिब की जहां सेवा चलती है ढर्बार साहिब का मतलब इनका कहना है कि जहां पर्मात्मा की व Sievast पार्ट में बैठ चुके हैं और यह पार्ट लगातार लगातार 72 घंटे यानि तीन दिवस्य अखंड पार्ट है जिसमें लगातार पार्ट गिया जाएगा साथ ही साथ संत्रामपाजी महराज की बानी भी चल रही है आपका नाम क्या है जी आपसे एक्चुली यह जो प्रांगन नहीं है इस प्रांगन के मारे में क्या होड़ा है यह जी यह संत्रामपाजी महराज की यहां पे 6-7-8 का पंडारा है उसके उकलक्स में यहां पे तीन दिवस्य सत्राम चलावा है जिसके दोरान यह तीन दिवस्य पार्ट का उड़े से क्या है मैं जी तीन दिवस्य पार्ट चलेगा यह संत्रामपाजी महराजियों के अमरतवाणी है जिन्होंने आचे 2500 साल पहले अपने आतों से लिपवाई थी और उनी वाणियों का पार्ट अभी चल रहा है इन वाणियों का जो पार्ट चलेगा जिसे बातावन सुद होगा जो भ me महराजी की तेहांरे अफ्तरन दिवस्य अमनाया जा रहा है साथ सिंपंबर 1951 को संत्रामपाजी महराजी का धनाना गाउं में इस足रां पर ऊतरन हुआ उसके उकलक्स में संत्रामपाज महाराजी के सिस्य, नैपाल ही नहीं, इंडिया में भी कोटल लों आसरमों में ये विसाल भंडारे का आयूजन किया गया है, जिसमें देश परदेश सभी को आमत्रत किया गया विसाल भंडारे के लिए झाल झाल